तो भाई एमजी की ओर से 26 अप्रैल को नई इलेक्ट्रिक कार कॉमेट ईवी को लॉन्च कर दिया गया है। कॉमेट ईवी कितनी दमदार है, इसमें कितने फीचर्स दिए गए हैं, इसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। British car company MG Motors की ओर से भारतीय बाजार में 26 अप्रैल को नई इलेक्ट्रिक कार कॉमेट ईवी को लॉन्च किया गया था। यह देश की सबसे छोटी और सबसे सस्ती ईवी कार बन गई है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप इस कार को खरीदने का मन बना रहे हैं तो क्या इस कार को खरीदना आपके लिए फ़ायदे का सौदा साबित होगा या नहीं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने पहले आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और अपने चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। देखने में कैसी है कार के डिजाइन के बारे में बात करें तो पहली नज़र में ये कार आपको काफ़ी छोटी लग सकती है, लेकिन इसे ये खासियत भी है कि शहरी ट्रैफिक के बीच चलाने के दौरान कार का साइज सबसे ज़्यादा मदद करता है। इसे देखकर कुछ लोगों को टाटा की लटखटिया कार नैनो और मारुति की वैगन आर की याद आ सकती है, लेकिन एमजी की ओर से इसे काफ़ी बेहतर डिजाइन देने की कोशिश की गई है, जो कि लोगों को काफ़ी अच्छा भी लग सकता है। वैसे कंपनी के मुताबिक इस कार को उन लोगों के लिए बनाया गया है जो शहर में ज़्यादा ड्राइविंग करते हैं और ज़्यादा सामान साथ नहीं ले जाते हैं। कितनी है लंबाई और चौड़ाई? कॉमेट ईवी की कुल लंबाई तीन मीटर से भी कम है। इसकी कुल लंबाई दो हज़ार नौ सौ चौहत्तर एम एम है, जबकि इसकी चौड़ाई एक हज़ार पाँच सौ पाँच एम एम और ऊंचाई सोलह सौ चालीस एम एम है। वहीं इसका व्हील बेस दो हज़ार दस एम एम का है। कार का टर्निंग रेडियस सिर्फ 4.2 मीटर का है, तो काफ़ी कम जगह में भी इसे मोड़ने परेशानी नहीं होती है। इसमें चार लोग के बैठने की जगह मिलती है। कार में सिर्फ दो गेट ही मिलते हैं और पीछे की सीट पर बैठने के लिए फ्रंट को पैसेंजर सीट को आगे करना पड़ता है, जिसके बाद पीछे की सीट पर दो यात्रियों को आसानी से बिठाया जा सकता है। कॉमेट में आपको ज़्यादा कैबिन स्पेस मिलता है, लेकिन इसमें बूट के साथ समझौता करना पड़ेगा। अगर आप कार में सामान रखने के साथ ही चार लोग जाना चाहते हैं तो इसमें ऐसा नहीं कर पाएंगे। वहीं अगर आप दो यात्री जाना चाहते हैं और साथ में सामान ले जाना चाहते हैं तो फिर पीछे की सीट को डाउन करने के बाद आसानी से बड़े बैग्स को रखा जा सकता है। कैसे हैं फीचर्स? कॉमेट ईवी में फीचर्स के बारे में बात करें तो कंपनी ने इसमें काफ़ी बेहतरीन फीचर्स दिया है। फीचर्स के तौर पे इसमें synthetic leather seat, leather covered steering wheel, 10.25 inch के इंटीग्रेट फ्लोटिंग वाइट स्क्रीन को दिया गया है। आसान शब्दों में कहें तो इसमें एक बड़ी स्क्रीन मिलती है जो कि दो हिस्सों में बांटी गई है। दोनों स्क्रीन की साइज 10.25 इंच की है। एक स्क्रीन में इंफोटेनमेंट सिस्टम को दिया गया है, जबकि दूसरी स्क्रीन में कार की रेंज, बैटरी का स्टेटस, ड्राइविंग मोड, किलोमीटर की जानकारी, स्पीड की जानकारी के साथ साथ एक ही comment को दिया गया है। जब भी कार के गेट खुलते हैं या फिर सीट बेल्ट नहीं लगाई जाती, रात के समय लाइट हाई बीम पर है या फिर लो बीम पर कार चलाई जाती है, ये सब जानकारी आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलती है। दोनों ही स्क्रीन का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। इसके साथ ही इसमें मिलने वाला म्यूजिक सिस्टम भी ठीक है, लेकिन इसे और बेहतर किया जा सकता था। स्टीयरिंग पर एप्पल आईपॉड जैसे बटन मिलते हैं जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। कार के एक्सटीरियर में connectivity DRL, LED headlight, LED tail light के साथ ही रियर में भी कनेक्टिविटी लाइट दी गई है जो देखने में काफ़ी अच्छी लगती है।
रियर कैमरे के साथ ही डायरेक्शन के लिए लॉन्स भी मिलती है, जिससे कार के रिवर्स करने में काफ़ी आसानी होती है। कैमरे की क्वालिटी के बारे में बात करें तो यह भी काफ़ी अच्छा है। कितनी दमदार बैटरी और मोटर। कंपनी की ओर से कॉमेट ईवी में 17.3 किलोवाट की बैटरी दी गई है, जिसे जीरो से हंड्रेड फ़ीसदी चार्ज करने में सात घंटे का समय लगता है। वहीं जीरो से अस्सी फ़ीसदी चार्ज करने में साढ़े पाँच घंटे का समय लगता है। फुल चार्ज करने के बाद कंपनी का दावा है कि इसे दो सौ तीस किलोमीटर चलाया जा सकता है। वहीं अगर मोटर के बारे में बात की जाए तो इसमें परमानेंट मैग्नेट सिंक्रोरियस मोटर को दिया गया है। इस मोटर से कार को 40 हॉर्स का पावर की ताकत के साथ 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। इसमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन को दिया गया है, जिससे कि कार को चलाना काफ़ी आसान हो जाता है। कार में पुश बटन स्टार्ट या स्टॉप नहीं मिलता है, लेकिन कार के ब्रेक को दो बार दबाने के बाद कार चलने के लिए पूरी तरह से हो जाती है। वहीं बंद करने के लिए कार को रिमोट से लॉक किया जा सकता है। कार को चलाना काफ़ी आसान है। शहरी ट्रैफिक में काफ़ी आसानी से कार को चला सकता है। छोटी जगह में आसानी से पार्क भी किया जा सकता है। वहीं छोटी गली में भी चलाने में कोई परेशानी नहीं आती है। सुरक्षा का भी रखा ध्यान। कार में airbags, TPMS, ABS, EBD जैसे फीचर्स को दिया गया है। इसके साथ ही इसमें reverse parking camera, ISOFIX child anchorage, three point seat belt को भी दिया गया है, जिससे कार सुरक्षित हो जाती है। कितनी है कीमत? कंपनी ने इसे सात पॉइंट अठानवे लाख रुपए की एक शोरूम कीमत पर लॉन्च किया है, जिसके बाद ये देश की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार बन गई है। यह कीमत इंट्रोडक्टरी है, जिसे बाद में बदला भी जा सकता है। फिलहाल ये टाटा के टियागो इलेक्ट्रिक से कम कीमत में बाजार मिल जाएगी। किनसे है मुकाबला? एमजी की कॉमेट ईवी एक प्रीमियम इलेक्ट्रिक हैचबैक कार है। अगर कार की लंबाई को छोड़ दे तो इसका मुकाबला टाटा टियागो इलेक्ट्रिक और सिट्रोन की सी थ्री इलेक्ट्रिक कार से होगा, जहां कॉमेट को इसकी कीमत का फायदा मिल सकता है। क्यों खरीदे और क्यों ना खरीदे? अगर आपको शहर में चलाने के लिए ऐसी इलेक्ट्रिक कार की तलाश है जिसमें आप आसानी से चार लोग जा सकते हैं, लेकिन कार में आपको सामान नहीं रखना होता है, आप कार को ऐसे समय में चार्ज करेंगे जब आपके पास पाँच से सात घंटे का समय हो। दिन में ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ किलोमीटर का सफ़र आप करते हैं। प्रीमियम इंटीरियर फीचर्स के साथ ही नए लुक के कार चलाना चाहते हैं तो यह कार आपको निराश नहीं करेगी। लेकिन अगर आप कार में लंबा सफ़र करते हैं, शहर में चलाने के लिए साथ ही आप हाईवे पर भी जाते हैं, चार लोगों के साथ ही अगर आप सामान रखना चाहते हैं तो आप अन्य कार को भी देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको video और जानकारी कैसे करता है? अगर आपको video लाइक करना भूलिए। इसी video को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता है आपको इसी साथ नई video में।